नमस्कार, NAGPUR HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
NAGPUR शहर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की ओर से बुधवार को लोहा पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की पुण्यतिथि मनाई गई। राकांपा शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे ने लोह पुरुष वल्लभ भाई पटेल के पुतले पर माल्यार्पण किया। कार्यक्रम का आयोजन संगठन सचिव आशुतोष बेलेकर ने किया। इस अवसर पर श्रीकांत घोगरे, रमनीश पांडे, संतोष सिंह, शैलेंद्र तिवारी, रिजवान अंसारी, सुखदेव वंजारी, रमन ठोकर, महेंद्र भांगे, सुनील लांजेवार, राजेश पाटिल, मनीषा गोडबोले, नागेश अठानकर, मनीष मोरे, सुशांत पाली, रियाज शेख, प्रेम मुंदाफले, आकाश चिमणकर आदि कार्यकर्ता व पदाधिकारीगण बड़ी संख्या में उपस्थित थे। बकाया संपत्ति कर का भुगतान न करने वालों के खिलाफ NAGPUR महानगर पालिका ने सख्त कार्रवाई शुरू कर दी है। बुधवार को आशीनगर जोन में 15 बकाया संपत्ति कर धारकों को वारंट जारी कर उनके आवास व खुले भूखंडों को जब्त कर लिया गया। बकाया करदाताओं को 15 दिनों की अवधि दी गई है और यदि 15 दिनों के भीतर बकाया कर का भुगतान नहीं किया गया तो संबंधित संपत्ति की नीलामी NAGPUR महानगर पालिका द्वारा की जाएगी। आशीनगर जोन के सहायक आयुक्त अभिजीत बाविस्कर के नेतृत्व में और सहायक अधीक्षक अनिल कराड़े के मार्गदर्शन में कर निरीक्षक राजेश कड़बे, अश्विन कावले, सुदर्शन वाहने आदि मनपा अधिकारियों द्वारा ये कार्रवाई की गई। NAGPUR महानगर पालिका क्षेत्राधिकार के अंतर्गत 1 दिसंबर 2021 से पहली से सातवीं कक्षा तक क्लासेस शुरू करने का फैसला शुरुआत में टालने के बाद आज से तमाम स्कूलों को शुरू करने का रास्ता खुल गया है। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने शहरी क्षेत्र में पहली से सातवीं कक्षा तक के सभी स्कूलों को कोविड प्रतिबंधात्मक नियमों के अधीन रहकर प्रारंभ करने के संबंध में गुरुवार को एक आदेश जारी किया था। मनपा आयुक्त के आदेशानुसार शहर में पहली से सातवीं कक्षा के 116 स्कूलों तथा एक हजार तिरपन निजी स्कूलों सहित एक हजार उनहत्तर निजी स्कूल आज से शुरू हो जाएंगे। NAGPUR महानगर पालिका क्षेत्र के एक हजार उनहत्तर प्राथमिक विद्यालयों में दो लाख उनपचास हजार सात सौ पंद्रह छात्र हैं। एनएमसी स्कूलों में 9,319 और अन्य निजी स्कूलों में दो लाख चालीस हजार तीन सौ छियानवे छात्र हैं। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने प्राथमिक विद्यालय के पहले दिन से ही शिक्षकों, कर्मचारियों और छात्रों को कोविड नाइन्टीन के संबंध में सभी नियमों का पालन करने का निर्देश दिया है। महाराष्ट्र राज्य में पहली से सातवीं कक्षा तक के स्कूलों को शुरू करने के संबंध में राज्य सरकार द्वारा एक आदेश जारी किया गया था, जिसका क्रियान्वयन आज से हो गया है। राज्य सरकार को अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के राजनीतिक आरक्षण के लिए आवश्यक डेटा एकत्र करने का कार्य तुरंत शुरू करना चाहिए। महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष नाना पटोले ने मांग की है कि मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे खुद पहल करें और पिछड़ा वर्ग आयोग को सभी आवश्यक सुविधाएं प्रदान करें, ताकि तत्काल डेटा एकत्र करके ओबीसी आरक्षण को बनाए रखने के प्रयास में हम सभी सफल हो।
सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर प्रतिक्रिया देते हुए पटोले ने आगे कहा कि केंद्र सरकार के पास जो आंकड़े हैं, उन्हें जानबूझकर मुहैया नहीं कराया गया है। भारतीय जनता पार्टी और केंद्र सरकार ने मिलकर राज्य सरकार के इस लक्ष्य में बाधा डालने का काम किया है। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के मुताबिक आज से तुरंत डाटा कलेक्शन शुरू हो जाना चाहिए। पटोले ने कहा कि राज्य सरकार को इसके लिए जो भी संसाधन चाहिए वह उपलब्ध कराया जाए, ताकि किसी भी कीमत पर ओबीसी आरक्षण को बरकरार रखा जा सके। उन्होंने कहा कि अब इस बारे में और समय बिताना उचित नहीं। पटोले ने कहा कि कांग्रेस पार्टी इस बात पर जोर देती है कि ओबीसी का आरक्षण हर हाल में बना रहे। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने बुधवार को एक प्रतिष्ठान पर कार्रवाई की और बीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। टीम ने चौंतीस प्रतिष्ठानों और मंगल कार्यालयों का निरीक्षण किया। टीम ने 10 मनपा जोन में सैंतालीस पतंग के दुकानों का निरीक्षण किया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और एनडीएस प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में मनपा की टीमों ने यह कार्रवाई की है। अपूर्व विज्ञान मेला विज्ञान शिक्षा के लिए मॉडल के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। भारत सरकार की संस्था विज्ञान प्रसार पूरे देश में इस प्रकार की एक्टिविटीज पर आधारित शिक्षण प्रदान करने के लिए कार्य करती है। दरअसल विज्ञान की अवधारणाओं को सिर्फ क्लासरूम में बैठकर नहीं समझा जा सकता है, इसके लिए प्रयोग करना भी बेहद जरूरी है। प्रयोग भी ऐसे हो जो आसानी से तैयार किए जा सके। इस दृष्टिकोण से अपूर्व विज्ञान मेला का प्रयोग उल्लेखनीय कहा जा सकता है। ये विचार डॉक्टर रिंटू नाथ ने व्यक्त किए हैं। डॉक्टर नाथ अपूर्व विज्ञान मेला के उद्घाटन के अवसर पर मुख्य अतिथि के तौर पर बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि नई शिक्षा नीति भी इस प्रकार की एक्टिविटी को बढ़ावा देती है। साथ ही विज्ञान शिक्षा के लिए तो ये मॉडल बहुत ही उपयोगी साबित हो सकती है। राष्ट्रभाषा भवन में आयोजित इस कार्यक्रम में अतिथियों का स्वागत संस्था के सचिव सुरेश अग्रवाल ने किया। राज्य विज्ञान शिक्षण संस्थान के निदेशक रविंद्र रमतकर ने कहा कि अपूर्व विज्ञान मेला वैज्ञानिक अवधारणाओं पर आधारित एक अनोखा प्रयोग है। आसानी से उपलब्ध सामानों और उपकरणों से सहजता से प्रयोग किए जा सकते हैं। विदर्भ के स्टेशनर्स व्यापारियों की एकमात्र व अग्रणी संस्था Vidarbha pen and stationers association द्वारा हाल ही में जगनाड़े चौक स्थित रिजेंटा सेंटर होटल में एक भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता एसोसिएशन के अध्यक्ष अर्जुनदास आहूजा ने की। कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष अश्विन मेहाड़िया, विशेष अतिथि के रूप में messrs Soni polymer private limited के संचालक प्रकाश सोनी, शरद ठोमरे, एनवीसीसी पदाधिकारी फारूक अकबानी, सचिन पुनियानी, राजवंत पाल सिंह तुली, हेमंत सारडा आदि मान्यवर उपस्थित थे। सर्वप्रथम लक्ष्मी माता की तस्वीर पर माल्यार्पण और दीप प्रज्वलन कर कार्यक्रम का शुभारंभ हुआ। सभी अतिथियों का सत्कार शॉल, श्रीफल व पुष्पगुच्छ देकर किया गया। एसोसिएशन के अध्यक्ष अर्जुनदास आहूजा द्वारा प्रस्तावना दी गई और उपस्थित सभी अतिथियों का हार्दिक अभिनंदन किया गया। एसोसिएशन की गतिविधियां की समस्त जानकारी दी गई और मान्यवरों द्वारा कोरोना महामारी के कारण पिछले दो वर्षों में स्टेशनरी व्यवसाय को पहुंचे नुकसान के बारे में जिक्र किया गया। स्कूल अब खुलने वाले हैं, अतः दोबारा पहले की तरह व्यवसाय करने का ये सुनहरा अवसर है। कार्यक्रम का मंच संचालन एसोसिएशन सचिव संजय गुप्ता व सह सचिव कन्हैयालाल मोटवानी ने किया।
Indian chamber of food and agriculture द्वारा 16 दिसंबर से 18 दिसंबर के दौरान लखनऊ में एग्रोविजन उत्तर प्रदेश का आयोजन किया जा रहा है। इस संदर्भ में एग्रोविजन फाउंडेशन के अध्यक्ष रवि बोरटकर एवं संयोजक गिरीश गांधी, सचिव डॉक्टर सी डी माई एवं आयोजन सचिव रमेश मानकर तथा सदस्य प्रशांत कुकड़े ने एक पत्रकार वार्ता आयोजित कर स्पष्ट किया है कि ये आयोजन करने वाला आईसीएफए न तो हमारे ट्रेडमार्क एग्रोविजन के अधिकृत उपयोग करता है और न ही ये आयोजन किसी भी तरह से मध्य भारत की सबसे बड़ी स्थापित और प्रसिद्ध कृषि प्रदर्शनी एग्रोविजन से जुड़ा है। पदाधिकारियों ने आरोप लगाया है कि ऐसा प्रतीत होता है कि वे इस प्रकार हमारे ट्रेडमार्क का अनुचित इस्तेमाल करके एग्रोविजन ब्रांड और ट्रेडमार्क से लाभ उठाना चाहते हैं। एग्रोविजन ट्रेडमार्क 2013 से क्लास 16 और क्लास 35 के तहत पंजीकृत किया गया है, इसलिए इसका उपयोग अन्य किसी संस्था, संगठन या व्यक्ति द्वारा नहीं किया जा सकता। एग्रोविजन के अध्यक्ष बोरटकर ने बताया कि इसी कारण हमें माननीय दिल्ली उच्च न्यायालय के समक्ष अपने ट्रेडमार्क एग्रोविजन के अनुचित उपयोग के संबंधित तमाम मामलों को रोकने के लिए निषेधाज्ञा जारी करते हुए मामला दर्ज किया है। हाल ही में तमिलनाडु में हेलीकॉप्टर क्रैश में शहीद हुए भारत के प्रथम chief of defence staff general Bipin Rawat तथा उनके साथी सैन्य कर्मियों को शिवसेना तथा युवा सेना की ओर से गांधी गेट स्थित शिवाजी पुतला चौक पर श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस अवसर पर शिवसेना, युवा सेना तथा महिला आघाड़ी के कई पदाधिकारी तथा कार्यकर्तागण उपस्थित थे। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्र पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। 22 नवंबर को सोनी मराठी चैनल पर शुरू हुए मराठी आइडल कार्यक्रम में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए Nagpur के कैवल्य केसकर को महाराष्ट्र में प्रशंसकों का भरपूर प्यार मिल रहा है। कैवल्य के पिता का स्वास्थ्य बिगड़ा हुआ है। वे पिछले नौ महीनों से ऑक्सीजन पर है। उनकी माताजी भी पोस्ट कोविड लक्षणों के चलते बीमार है। इसके बावजूद कैवल्य ने हिम्मत नहीं हारी और मराठी इंडियन आइडल में लगातार बेहतरीन प्रदर्शन कर रहे हैं। कैवल्य ने कई प्रसिद्ध पुरस्कार प्राप्त किए हैं और आगे भी ऐसा प्रदर्शन जारी रखने की उम्मीद जताई है।
हाल ही में Nagpur केंद्र से नए योग्य चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के लिए एक वर्चुअल कैंपस इंटरव्यू आयोजित किया गया था, जिसका आयोजन आईसीएआई प्लेसमेंट पोर्टल पर उद्योग और व्यवसाय में सदस्यों के लिए गठित समिति द्वारा किया गया था। आईसीएआई की Nagpur शाखा के अध्यक्ष सीए साकेत बागड़िया ने कहा कि हर संगठन में चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की सख्त जरूरत है। आज के सीए वैल्यू प्रोफेशनल्स का टैग रखते हैं, क्योंकि उनकी आज के दौर में ज्यादा जरूरत है। तकनीकी प्रगति और डेटा एनालिटिक्स और डेटाबेस प्रबंधन के महत्व के साथ साथ डेटा सुरक्षा पर जोर देना, ये सभी नए सीए पाठ्यक्रम और गतिशील व्यावसायिक तंत्र की सभी आवश्यकताओं को पूरा करता है। बागड़िया ने कहा कि नए योग्य चार्टर्ड अकाउंटेंट्स में सभी स्तरों पर व्यावसायिक जरूरतों को पूरा करने के लिए उत्साह और गति है। उन्होंने बताया कि Institute of Chartered Accountants of India, New Delhi में सदस्यों और उद्योग के लिए समिति द्वारा प्रमुख शहरों में हर साल नए योग्य सीए छात्रों के लिए कैंपस इंटरव्यू आयोजित किए जा रहे हैं। बागड़िया ने प्रसन्नता व्यक्त की है कि लंबे समय के बाद आईसीएआई की Nagpur शाखा को भी 2021 में प्लेसमेंट के लिए एक कैंपस सेंटर के रूप में मान्यता दी गई है। ट्रेन में हो रही आगजनी की घटनाओं को रोकने के लिए भारतीय रेलवे द्वारा समय समय पर जन जागरूकता अभियान चलाए जाते हैं, ताकि रेलगाड़ी में कभी भी कोई भी आगजनी की घटना से जानो माल का नुकसान न हो। इसी दिशा अग्रसर होते हुए मंडल रेल प्रबंधक रुचा खरे के मार्गदर्शन में सुरक्षा विभाग द्वारा Nagpur मंडल पर सुरक्षा अभियान शुरू किया गया था, जिसमें Nagpur मंडल से गुजरने वाली सभी मेल और एक्सप्रेस गाड़ियों के पेंट्री कार और अन्य आग संभावित जगहों की बारीकी से जांच की गई। अभियान के दौरान सभी वर्ग संबंधित कर्मचारियों को आग बुझाने के उपकरणों के संचालन की जानकारी दी गई। इस अभियान में सुरक्षा, यांत्रिकी, वाणिज्य, इलेक्ट्रिकल आदि विभागों के पर्यवेक्षकों एवं कर्मचारियों के साथ नागरिक सुरक्षा संगठन के स्वयंसेवकों ने भाग लिया। नागरिक सुरक्षा संगठन के प्रशिक्षक द्वारा Nagpur स्टेशन पर विभिन्न प्रकार की आग को बुझाने के तरीकों और उपकरणों के संचालन की विस्तृत जानकारी दी गई। इस अवसर पर Nagpur स्टेशन के स्टेशन प्रबंधक डीएस नागदेवे, सभी विभागों के पर्यवेक्षक और कर्मचारियों के अलावा कॉन्ट्रैक्ट लेबर और कुली सहित तकरीबन 135 कर्मचारी उपस्थित थे। स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में भारत के प्रथम गृह मंत्री एवं लौह पुरुष सरदार पटेल की पुण्यतिथि सादगी से मनाई गई। विद्यार्थियों ने सरदार पटेल की प्रतिमा पर श्रद्धा सुमन अर्पित किए। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्रा ने विद्यार्थियों को संबोधित करते हुए कहा कि भारत की आज़ादी में सरदार पटेल का अविस्मरणीय योगदान था। आज़ादी के बाद राष्ट्र की एकता और अखंडता में भी उनका योगदान अत्यंत महत्वपूर्ण रहा। स्कूली विद्यार्थियों ने सरदार पटेल की पुण्यतिथि ऑनलाइन माध्यम से मनाई। सभी कक्षाओं के विद्यार्थियों ने उन पर भाषण के वीडियो स्कूल के साथ साथ साझा किए। गौरतलब है कि स्कूल ने सरदार पटेल के जन्मदिन को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया था और उनके सम्मान में कई स्पर्धाएं आयोजित की थी। कुछ विद्यार्थियों ने उन पर 150 शब्दों का निबंध भी लिखा। कुछ विद्यार्थियों ने उनके जीवन से जुड़े प्रेरक प्रसंग भी स्कूल के साथ साझा किए थे। आठवीं कक्षा से दसवीं के विद्यार्थियों ने पीपीटी प्रस्तुति द्वारा सरदार पटेल को श्रद्धांजलि दी। अरविंद बाबू देशमुख प्रतिष्ठान के कार्यकारी अध्यक्ष एवं पूर्व विधायक डॉक्टर आशीष देशमुख ने स्कूल के इस उपक्रम की सराहना करते हुए सभी विद्यार्थियों का अभिनंदन किया।
महाराष्ट्र चार नेवल यूनिट एनसीसी Nagpur द्वारा ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन को सार्वजनिक व सामाजिक क्षेत्र में उत्कृष्ट काम करने के लिए सम्मानित किया गया। एनसीसी नेवल यूनिट के lieutenant commanding officer Varun Pimplapure द्वारा संस्था के अध्यक्ष संदीप मानकर को प्रमाण पत्र देकर सम्मानित किया गया। इस अवसर पर प्रोफेसर राहुल नाकटे, प्रदीप सिंह, प्रोफेसर हिरकुले तथा अन्य अधिकारी उपस्थित थे। ये सम्मान लेते समय ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन के फाउंडर संदीप मानकर, दिनेश करमचंदानी, राहुल गवई, अनुराग बिसेन, अभिषेक धरनेधर, अनिकेत तकरखेड़े, भारत शाहू, गोपाल पेटकर, कौशिक, सुरेश गंदेवर, विक्रम रेड्डी, अमन कनोजिया, सचिन उइके, लक्ष्मीकांत पडोले, रुपेश भोयर, इंगोले, राहुल ठाकुर, नीरज कनोजिया, कपिल मोहड़, शिवकुमार शाहू, श्रेष्ठ चौरसिया, पंकज त्रिवेदी, राहुल गवई, अनुराग नेवारे, राबजोत सिंह बसीन, जयेश बेडेकर, मंगेश मेश्राम, संकेत तैवाड़े, करुण जयतवार, राजेश सावड़िया, गोविंद वैराले, मोनिका मोटवानी, किरण इंगोले, शिवम कनोजे, सचिन उइके, भरत, मनोज करवतकर, ज्योत्सना कुरेकर, साहिल मेश्राम, विलास गायकवाड़, उमेश हेडाऊ आदि उपस्थित थे। शहर जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष व विधायक विकास ठाकरे के नेतृत्व में सभी ब्लॉक में ब्लॉक समितियां बनाने का कार्य शुरू है। दक्षिण Nagpur ब्लॉक छह के अध्यक्ष दिनेश तराले द्वारा ब्लॉक समितियां तैयार कर प्रत्येक बूथ में उन्होंने अध्यक्ष व कार्यकारिणी सदस्य नियुक्त किए एवं चंद्रमणि नगर, विश्वकर्मा नगर, सावित्रीबाई फुले नगर, बजरंग नगर में बनाए गए बूथ अध्यक्ष व सदस्य की मीटिंग ली गई। मीटिंग में उनको आगामी महानगर पालिका चुनाव की जानकारी दी गई एवं बूथ अध्यक्ष को बूथ संबंधित कार्य का महत्व बताया गया। भाजपा सरकार द्वारा बढ़ाई गई महंगाई के बारे में पैम्पलेट बांटे गए। बैठक में प्रमुख उपस्थिति प्रदेश सचिव गिरीश पांडव, ब्लॉक अध्यक्ष दिनेश तराले, सुनील पाटिल, प्रफुल्ल भांगे की रही। आरटीई के तहत 25 प्रतिशत छात्रों को निःशुल्क प्रावधान के अंतर्गत वर्ष 2021-22 की प्रतीक्षा सूची तीन के अनुसार प्रवेश दिए जाने वाले छात्रों के दस्तावेजों की जांच करने के लिए आरटीई एक्शन कमेटी की बैठक ली गई। शुरुआत में समिति सदस्यों द्वारा मान्यवरों का स्वागत किया गया। बैठक में समिति के अध्यक्ष सुशील बंसोड़ व उपशिक्षणाधिकारी की अध्यक्षता में अधिकारीगण विविध नतीजों तक पहुंचे। समिति में आरटीई एक्शन कमेटी के अध्यक्ष मोहम्मद शाहिद शरीफ द्वारा बोगस प्रवेश रद्द करने संबंधी ज्ञापन सौंपते हुए एक समिति के समक्ष संबंधित दस्तावेज प्रस्तुत किए गए, जिसमें प्रमुखता से अक्षय समुंदर नामक पालक द्वारा फर्जी रेंट एग्रीमेंट प्रस्तुत किया गया था। इस संदर्भ में समिति द्वारा प्रवेश को स्थगित करने के लिए दो दिन की अवधि दी गई है, जिसके बाद एडमिशन रद्द किया जाएगा। सभा में चौदह प्रवेशकों को अनुमति प्रदान की गई है और अन्य प्रवेश संबंधित विषयों में चर्चा की गई। इस अवसर पर सम्माननीय सदस्यों की मंजूरी लेकर आगे की कार्रवाई की गई। सभा में आरिफ पटेल, सचिन कालबांडे, सीमा देशपांडे, मनोज दूधबर्वे, प्रज्ञा मेश्राम, लक्ष्मी मोजरकर, अनघा वैद्य, राजाराम बागड़े आदि सदस्य मौजूद थे। आभार प्रदर्शन कांचन वानखेड़े ने किया।
युगानुगुंज काव्य संध्या का आयोजन निवेदिता चक्रवर्ती व जयप्रकाश शर्मा के संयोजन में ऑनलाइन किया गया। शशि भार्गव प्रज्ञा द्वारा सरस्वती वंदना की सुमधुर कंठ से प्रस्तुति की गई। इस कार्यक्रम में कृष्णा कुमार द्विवेदी द्वारा कृष्णा गजल की प्रस्तुति की गई, जिसके बोल थे, संवर जाएगा मेरा घर धीरे धीरे। सभी कवियों ने एक से बढ़कर एक रस भरी कविताएं सुनकर श्रोताओं का दिल जीत लिया। जयप्रकाश शर्मा ने देशभक्ति से ओतप्रोत गजल सुनाकर खूब वाहवाही बटोरी। शशि भार्गव प्रज्ञा द्वारा गीत प्रस्तुत किया गया। इस कार्यक्रम का संचालन भी उन्होंने ही किया। अखिल भारतीय सफाई मजदूर कांग्रेस संगठन के Nagpur शहर अध्यक्ष और Nagpur जिला अध्यक्ष पद पर जीतू मस्ते और सचिन डागोरे निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं। ये घोषणा हाल ही में संगठन के महाराष्ट्र प्रभारी विजय बरसे द्वारा की गई। दोनों पदाधिकारी का कार्यकाल दो वर्ष का रहेगा और पदाधिकारी Nagpur शहर और जिले में सफाई कामगारों के सर्वांगीण विकास हेतु प्रतिनिधित्व करेंगे। जीतू मस्ते Nagpur निवासी विद्यार्थी जीवन से सक्रिय अनेक कार्यकर्ता के रूप में कार्य कर रहे हैं। अनेक सामाजिक संगठनों में उन्होंने कार्य किया है। इस बार उनकी कार्य प्रणाली को देखते हुए संगठन पर Nagpur शहर अध्यक्ष पद के लिए निर्वाचित हुए। उसी तरह जिला अध्यक्ष सचिन डागोर भी शुरू से ही सामाजिक तौर पर अच्छे कार्यकर्ता रहे हैं। उनकी कार्यप्रणाली को देखते हुए वह भी संगठन में Nagpur जिला अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित हुए हैं। संगठन के राष्ट्रीय सचिव दिलीप गोईकर, महाराष्ट्र कार्याध्यक्ष घनश्याम डकाहा, महाराष्ट्र महामंत्री संजय सेवते, महाराष्ट्र पदाधिकारी बबलू गंगाहेड़े, ओमकार बोहोत, दीपमाला दुबे आदि द्वारा निर्वाचित हुए पदाधिकारियों का स्वागत बैठक में किया गया। साथ ही संगठन के महाराष्ट्र सचिव विक्की बढ़ेल, चौथमल खोटे आदि ने जीतू मस्ते एवं सचिन डागोर को शुभकामनाएं दी। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने बगैर मास्क के घूमने वाले 19 गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और उनमें से प्रत्येक से 500 रुपए के अनुसार 9,500 रुपए का जुर्माना वसूला। पिछले कुछ महीनों में मनपा की टीमों ने बयालीस हजार एक सौ तिरासी नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और अब तक एक करोड़ चौरानवे लाख रुपए से अधिक राशि का जुर्माना वसूला है। शहर में मामले कम जरूर हुए हैं, लेकिन कोरोना वायरस से संक्रमण का खतरा अभी भी टला नहीं है। अभी भी अनेक जगहों पर नागरिक सामाजिक दूरी बनाए रखने और मास्क पहनने जैसे नियमों की धज्जियां उड़ाते नजर आ रहे हैं। इसके चलते उपद्रव खोजी दल द्वारा इस प्रकार के गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। ऐसी हरकतों से वे खुद के तथा खुद के परिजनों के स्वास्थ्य के साथ-साथ समाज और शहर के लोगों के स्वास्थ्य को भी खतरे में डाल रहे हैं। बुधवार को मनपा के उपद्रव खोजी दल ने धरमपेठ जोन के अंतर्गत 10, हनुमान नगर जोन के अंतर्गत 1, नेहरू नगर जोन के अंतर्गत 2, गांधीबाग जोन के अंतर्गत 5, सतरंजीपुरा जोन के अंतर्गत 5 नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की है।
तो NAGPUR HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।